चाता लगाने का ये मतलब नहीं है कि हम बच गए पानी से क्योंकि दुबाने वाला पानी सर सर नहीं पैड से आता है तो फालतू आप भी थोड़ा चाकर ना रहें क्योंकि आपके जिन्दगी में भी ऐसे ऐसे ट्विस्ट आते हैं कि वो आपको भी एकदम आफ गार्ड पकड़ लेते हैं असल में नील अपने दादा जी के साथ मिलकर अपने प्रोड़क्ट के लिए ब्रैंड इंबेस्टर ढून रहे थे कि तभी वहाँ पर चाय लेकर पहुँच गई फालतू बस फिर क्या फालतू को देखकर नील को आ गया आईडिया फालतू को अपनी ब्रैंड इंबेस्टर बनाने का फालतू ने तो नील का ओफर ठुकरा दिया लेकिन नील ने उसे रोक लिया जिसके चलते दोनों की नजरे मिल गए और नील का दिल जोरू से धड़कने लगा वैसे नील पूरी कोशिश कर रहा है फालतू को समझाने की अब देखना होगा कि क्या फालतू अपना क्रिकेट जोर बन जाए की मॉडल पूरा कैम्पेंग में लिए तरहूंगा इसके कपड़े मेकप सारा फोटोशूट में खुछ वाइस कर ना है अब जोग सब्सक्राइब यही मॉका है तुमारा उस कर दो लोगों तरारा जवाब देने का उन्हें लिखाने का कि उडेसा चाहने तुमारी जिदिगी को नहीं चला सकते है अधियां तुमारी बात सेहने की सवरत नहीं है कि आगे बहुत सारी ट्विस्टें टॉन्स हैं अलमुस्ट तरीके का ट्राइंगल क्रियेट हो गया विकास नील की तरफ से फालतू के लिए फीलिंग्स है और फालतू के लिए तो माट साप सबढ़ कर कोई नहीं और वाइस वर्सा माट साप के साइट से भी तो बस फिर अभ अगरी कर लिए कि उसकी बात सही है लाइफ में आगे बढ़ना अपनी पहचान करनी है तो उसने सोचाब वाइन ओट रहे दिस क्रिकेट तो कभी नहीं जोड़ सकती दास तो फॉरेवर जो भी करती है वो उस तक पहुचने के लिए होता है क्रिकेट तो अभी फिलाल के लि झाल के लिए होता है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इससे लाइक करें कमेंट देके अपनी राइज जरूर दे और ऐसे ही एक्स्क्लूसिफ कंटेंट के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब जरूर करें अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बु पेज को फॉलो जरूर करें नाम तो आप सब जानते ही हैं सास पहू और बेटियां